C.A. के लिए अभी लाने की क्या जुरूरत थी? सारे जो विपक्ष के नीता हैं सब कह रहे हैं कि ये ठीक चुनाव के पहले नोटिफेकेशन लेके आए हैं. पहले बात तो C.A. की ज़रूरत क्या थी? और इसकी नोटिफेकेशन चुनाव के दो या तीन महीने पहले क्या है? सारे विपक्षी दल. ओवेसी हो, राहूल गांधी जी हो, या आरविन केजरिवाल हो, या ममता जी हो. ये जूट की रादनीती कर रहे हैं. इसलिए टाइमिंग का महतो नहीं है. भारती जनता पार्टी ने 2019 में अपने घोशना पत्र में कहा है कि हम C.A. लेकर आएंगे और पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांगलादेश के जो सरनार्थी है, उनको नागरिकता देंगे. तो भारती जनता पार्टी का एजंडा बहुत सपस्ट है और वो एजंडे के आधार पर हमें बहुमत मिला है. 2019 में ही एप बिल संसत के दोनों सदनों ने पार कर दिया. उस चुने जाने से पहले अभीव्यक्त कर दी है. चुनने के बाद फ़स्ट प्राविर्टी में पहले ही साल में दोनों सदनों से इस कानून को माननेता मिल गई है. रूल्स फॉर्मालिटी है. अब टाइमिंग का या पोलिटिकल गेन या लॉस का सवाल नहीं है. अब विपक् तुरुष्टी करन की रादनीती करकर, एपिस्मेंट की पोलिटिक्स करकर वाट बेंक को कॉंसल्डेट करना चाता है. मैं उनको विननती करना चाता हूं कि आप एक्सपोज हो चुके हो, यह मत करिये. पूरे देश की जनता जानती है कि CAA इस देश का कानून है और इस चार इतने साल तो हुआ नहीं, 2019 के बाद अब हुआ है. वो थमरूल वहीं का वहीं है, आज क्या फर्क पड़ गाए? बताईए. बोई फर्क नहीं पड़ा है. भारतिय जनता पार्टी के लिए पोलिटिकल घेन का मुद्दा नहीं है. भारतिय जनता पार्टी के लिए हमारे नेता नरेंदर मोदी जी के लिए अफगानिस्तान, प मुक्ति दिलाने का मुद्दा है और उनकी तीन पीड़ी को नियाए दिने का मुद्दा है जो कॉंग्रेस पार्टी ने कभी नहीं दिया